क्या कारण है कि कुल्फी या आइसक्रीम बनाने वाला व्यक्ति हिमकारी मिश्रण बनाते समय उसमें नमक का उपयोग करता है? कुल्फी या आइसक्रीम बनाने वाला व्यक्ति हिमकारी मिश्रण बनाते समय उसमें नमक का उपयोग करता है क्योंकि बर्फ़ नमक नमक बर्फ़ के गलनांक को बढ़ा देता है, बर्फ़ को पिघलने से रोकता है, जिससे बर्फ़ काफ़ी समय तक पानी में नहीं बदलती है और कुल्फी व आइसक्रीम जमी रहती है। वनस्पति घी कैसे बनाया जाता है? उबलते हुए तेलों में निकल चूर्ण की उपस्थिति में हाइड्रोजन गैस प्रवाहित करने पर वनस्पति घी प्राप्त होता है। इसे वनस्पति तेलों का हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। बर्तन की झालन या टांका बनाने में सोल्डर मिश्र धातु का उपयोग क्यों किया जाता है? बर्तन की झालन या टांका लगाने में सोल्डर मिश्र धातु का उपयोग किया जाता है क्योंकि सोल्डर मिश्र धातु का निर्माण टिन छः सौ सत्तर और सीसा थर्टी थ्री पॉइंट टेन से मिलकर होता है तथा इस मिश्र धातु का गलनांक निम्न होता है, अतः इसका उपयोग झालन या टांका लगाने में किया जाता है। बर्फ़ जल के ऊपर तैरती है क्यों? सामान्यतः पदार्थ का ठोस रूप उसके द्रव की तुलना में भारी होता है, परंतु जल का व्यवहार इसके विपरीत होता है, अर्थात जल का द्रव रूप ठोस रूप की तुलना में भारी होता है, इसलिए बर्फ़ जल के ऊपर तैरती रहती है। मोटर गाड़ी में पेट्रोल भरवा कर जिधर चाहो उधर दौड़ दौड़ सकते हैं, क्यों? मोटर गाड़ी में पेट्रोल की महीन फुहार हवा के साथ फेंकी जाती है और इसमें आग लगाने के लिए एक पुर्जा होता है जिसे स्पार्क प्लग कहते हैं। इसमें हल्की चिंगारियाँ पैदा की जा सकती है जो पेट्रोल और हवा के मिश्रण में आग लगा देती है। आग लगने से ईंधन धमाके के साथ एकाएक फैलता है और इस तरह पिस्टन को धकेल देता है। पिस्टन से जुड़ी कनेक्टिंग रॉड भी पीछे जाती है और यह क्रैंकशाफ्ट को घुमाती है, जिसके कारण पहिया घूमता है। सी एफ सी हमारे लिए किस प्रकार घातक है? इनका प्रयोग वातानुकूलकों, प्रशीतकों और वायु फुहारों में शीतलक के रूप में किया जाता है। इन गैसीय यौगिकों को जब वायुमंडल में मुक्त किया जाता है तो उसे वायुमंडल के ऊपरी परतों या समताप मंडल में वायु प्रवाह द्वारा ले दिया जाता है। यहाँ वे ओजोन को अनुत्क्रमणीय ढंग से प्रभावित करती है। यह वायुमंडल को कुछ वर्षों के लिए बड़ा नुकसान पहुंचाता रहता है। यह ओजोन परत को घटा देता है। हमें हानिकारक पराबैंगनी किरणों का सामना करना पड़ता है।
जल प्रदूषण के मुख्य स्रोत कौन कौन से हैं? जल का प्रदूषण मुख्यतः निम्न कारणों से होता है। मानव के औद्योगिक क्रियाकलाप, जीवन शैलियों और व्यक्तिगत आदतें, औद्योगिक अपचल। इनमें से आटा है रंग उद्योग, रंजक उद्योग, औषध उद्योग। इसके अलावा धातुओं के यौगिक, कार्बन डाइऑक्साइड, गंधक के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड जब उद्योगों के भी स्राव के रूप में मिल जाती हैं। खाद्य इलेक्ट्रॉनिक्स बनाने के लिए ग्रेफीन का इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है? फरवरी 2028 में राइस विश्वविद्यालय ने टोस्ट आलू और नारियल की त्वचा के कार्बन को ग्रेफीन में बदलने का एक तरीका निकाला है। इस विधि का उपयोग भोजन या अन्य सामग्रियों में खाद्य सेंसर पहचानने वाले टैग या इलेक्ट्रोकैटलिस्ट के रूप में किया जाता है। वैज्ञानिकों ने सीधे खाने के पदार्थ को लेजर किरण के माध्यम से एकल आणविक परत की ग्रेफीन के रूप में बदलने में सफलता हासिल की है। ग्रेफीन को मिरेकल मटेरियल भी कहा जाता है। साबुन क्या है? साबुन एक वसीय अम्ल सोडियम लवण है। वसीय अम्लों में एक लंबी हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन श्रृंखला होती है जिसके एक सिरे पर अम्लीय समूह होता है। साबुन को स्टीयरिक अम्ल और सोडियम हाइड्रोक्साइड के बीच की अभिक्रिया द्वारा बनाया जाता है। साबुनीकरण की क्रिया में वनस्पति तेल या वसा एवं कास्टिक सोडा या कास्टिक पोटाश के जलीय घोल को गर्म करके रासायनिक प्रतिक्रिया के द्वारा साबुन का निर्माण होता है तथा ग्लिसरीन मुक्त होता है। वसा या वसीय अम्ल प्लस NOH या KOH साबुन प्लस ग्लिसरॉल। साधारणतः तापक्रम पर साबुन नरम, ठोस एवं आपातशील पदार्थ है। यह कार्बन मिश्रण जल में घुलकर झाग उत्पन्न करता है। इसका जलीय घोल क्षारीय होता है जो लाल लिटमस को नीला कर देता है। कांच रंग कैसे पाता है? संगलित कांचों में धात्विक ऑक्साइडों जैसे कुछ योगशील पदार्थों को मिश्रित करके रंगीन कांच प्राप्त किया जाता है। भिन्न भिन्न योगशील पदार्थ अलग अलग रंग के कांच उत्पन्न करते हैं। फेरिक ऑक्साइड मिश्रित करने के फलस्वरूप भूरे रंग का कांच प्राप्त होता है। इसी प्रकार क्रोमिक ऑक्साइड, मैंगनीज मैंगनीज डाइऑक्साइड एवं कोबाल्ट ऑक्साइड को अलग अलग संगलित कांचों में मिश्रित करने के फलस्वरूप क्रमशः हरे, लाल एवं नीले रंगों के कांच प्राप्त होते हैं। कांच में रंग देने के लिए हम उसमें अल्प मात्रा में धातुओं के यौगिक मिलाए जाते हैं। धात्विक यौगिकों का चुनाव वांछित रंग पर निर्भर करता है। रंग देने वाले पदार्थ कांच का रंग कोबाल्ट ऑक्साइड गहरा नीला, सोडियम क्रोमेट या फेरस ऑक्साइड हरा, सिलेनियम ऑक्साइड नारंगी लाल, फेरिक लवण या सोडियम यूरेनेट प्रतिदीप्तशील पीला, गोल्ड क्लोराइड या पर्पल ऑफ कासियस रूबी जैसा लाल, क्यूप्रस ऑक्साइड कैडमियम सल्फाइड चटक लाल, क्यूप्रिक लवण पीकॉक नीला, पोटेशियम डाइक्रोमेट हरा और हरा पीला, मैंगनीज डाइऑक्साइड बैंगनी से हल्का गुलाबी, क्यूप्रस लवण लाल, कैडमियम सल्फाइड नींबू जैसा पीला, कार्बन गहरुआ।